Hello friends, welcome back to my channel. So friends, I hope कि आप लोगों ने अभी तक के जो भी मैंने वीडियोस बनाए हैं वो आप लोगों ने देखे होंगे और आप लोगों को काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा अभी तक। तो इस वीडियो में जो है मैं आपको सीक्वल मैनेज इंस्टेंस के बारे में बताने वाला हूँ। ओके, तो मैं इसको ड्रॉ कर लेता हूँ पहले। ओके, तो मैं सीक्वल मैनेज इंस्टेंस के बारे में बताने वाला हूँ। अभी तक जो हम लोगों ने किया था वो एज्योर सीक्वल डेटाबेस किया था, जो कि आपका एक तरह से पब्लिक सर्विस है। ओके, तो अभी जो हमने अभी तक जो डेटाबेस बनाया वो एक तरह से एज्योर सीक्वल डेटाबेस बनाया है, लेकिन ये डिफरेंट रिसोर्स है आपका एज्योर सीक्वल मैनेज इंस्टेंस। तो इसको बनाने से पहले एक बार थोड़ा समझ लेते हैं कि सीक्वल मैनेज इंस्टेंस में और सीक्वल डेटाबेस में डिफरेंस क्या है। देखो, इसका सबसे पहला जो डिफरेंस है, बिग डिफरेंस, वो है फीचर्स में। फीचर्स में कैसा है, अभी लेट से कि आपके पास जो एक ऑन प्रेमिसेस इन का एक सर्वर है, जिसमें आपने ऑन प्रेमिसेस एनवायरनमेंट में मान लो एक सर्वर है आपके पास, चाहे वो फिजिकल सर्वर हो या फिर आपका कोई वर्चुअल मशीन हो। ओके, उसके अंदर आपने सीक्वल सर्वर, आपने माइक्रोसॉफ्ट सीक्वल सर्वर इंस्टॉल किया हुआ है। तो अभी फीचर की अगर मैं बात करूँ कि जो आपके आस के इन्वायरमेंट में होता है या ऑन प्रेमिसेस के इन्वायरमेंट में जो सीक्वल सर्वर होता है और सीक्वल डेटाबेस होता है, उसके जो फीचर्स हैं और एज्योर सीक्वल डेटाबेस के फीचर्स में डिफरेंस है। यानी कि कहने का मतलब यह है कि एज्योर सीक्वल डेटाबेस जो कि आपका पैस कंपोनेंट है और एक <clears throat> पब्लिक सर्विस है, आपके जो ऑन प्रेमिसेस का जो सीक्वल सर्वर रहता है, फीचर्स में डिफरेंस रहता है। Features in the sense, example के तौर पे बताऊं कि अगर आप आज के इंफ्रास्ट्रक्चर में एक वीएम बनाते हो और उसके अंदर सीक्वल सर्वर इंस्टॉल करते हो, तो उसमें आपको लेट से एक सीक्वल, सीक्वल सर्वर एजेंट एक फीचर रहता है जो कि आपके जॉब्स को एग्जीक्यूट करने के लिए काम आता है। लेकिन वही चीज़ जब आप सीक्वल डेटाबेस बनाते हो एज्योर में, पैस कंपोनेंट जो है, तो उसमें आपको सीक्वल सर्वर एजेंट नहीं मिलता है। ओके, ये एक डिफरेंस है। अभी मान लो आपका जो, अ, ऑन, मान लो आपके किसी कस्टमर का जो है ऑन प्रेमिसेस एनवायरनमेंट में एक सीक्वल सर्वर है, एक वर्चुअल मशीन है या फिर फिजिकल सर्वर है, और उसमें आपका जो है सीक्वल सर्वर डाला हुआ है। अब आपका कस्टमर जो है वो चाहता है कि इस सर्वर को, इस सीक्वल डेटाबेस के इंस्टेंस को एज्योर में माइग्रेट करना चाहता है। दूसरा, साथ ही साथ वो चाहता है कि मुझे सारे के सारे फीचर्स अवेलेबल हों जब मैं माइग्रेट करूं कहाँ पर, ऑन प्रेमिसेस से एज्योर में। तीसरा, वो क्या चाहता है कि मैं जो हूँ मुझे लेस मेंटेनेंस ओवरहेड हो मेरे ऊपर, यानी कि कस्टमर जो है वापस से माइग्रेशन के बाद या माइग्रेशन के टाइम पे वो ये नहीं चाहता कि वह एज्योर में एक वर्चुअल मशीन बनाए एंड then उसके बाद वापस से सीक्वल सर्वर का जो एडिशन है वो इंस्टॉल करे।
तो कहने का मतलब यह है कि मान लो आपका एक ऑन प्रेमिसेस का सर्वर है, सीक्वल सर्वर है, और आपके कस्टमर को उसको एज्योर में माइग्रेट करना है, तो माइग्रेट करने के टाइम पे कस्टमर तीन चीज़ों का ध्यान रखेगा। एक, कि उसके ऊपर मेंटेनेंस का ओवरहेड ना बने, यानी कि वो वापस से एज्योर में कोई वर्चुअल मशीन बना के सीक्वल डेटाबेस इंस्टॉल नहीं करना चाहता। दूसरा, स्मूथ माइग्रेट हो। तीसरा, कि उसको जो है सीक्वल सर्वर जो उसको ऑन प्रेमिसेस के सीक्वल सर्वर में मिल रहे हैं, सीक्वल सर्वर डेटाबेस में, वो सारे के सारे फीचर्स उसको एज्योर डेटाबेस सीक्वल डेटाबेस में मिलना चाहिए। लेकिन जैसे कि मैंने बोला, डिफरेंस क्या है कि सीक्वल डेटाबेस में वो सारे फीचर्स अवेलेबल नहीं मिलते जो आपको ऑन प्रेमिसेस के या फिर आस के इंफ्रास्ट्रक्चर एज अ सर्विस, जिसमें आप एक वीएम बनाते हो और सीक्वल सर्वर इंस्टॉल करते हो, उसमें मिलते हैं। तो इन चीज़ों को, इस, इस चीज़ का सॉल्यूशन क्या है फिर? अब सॉल्यूशन आता है आपका एज्योर सीक्वल मैनेज इंस्टेंस में। एज्योर सीक्वल मैनेज इंस्टेंस क्या है? आपका एक तरह से फुल्ली सिक्योर्ड है। सिक्योर्ड क्यों है? इसके कुछ फीचर्स है, जैसे कि आपका ये हंड्रेड परसेंट कंपैटिबिलिटी रहता है, यानी कि माइग्रेशन के टाइम पे आपका latest SQL server enterprise edition compatible रहेगा आपके एज्योर सीक्वल मैनेज इंस्टेंस के साथ। लिफ्ट और शिफ्ट में ये काम आता है, यानी कि माइग्रेशन के टाइम पे काम आता है कि जब भी आपको ऑन प्रेमिसेस सीक्वल सर्वर को या सीक्वल डेटाबेस को आपके एज्योर प्लेटफॉर्म पे लेके जाना हो तो आपके ये एक प्रेफर्ड वे है, क्योंकि ऑब्वियसली ऑन प्रेमिसेस में मैंने बोला ऑन प्रेमिसेस जो सीक्वल डेटाबेस रहता है उसमें फीचर्स ज़्यादा रहते हैं, लेकिन एज्योर सीक्वल डेटाबेस जो कि पैस का कंपोनेंट है उसमें फीचर्स कम रहते हैं। ओके, तो प्रेफर्ड वे है एज्योर सीक्वल मैनेज इंस्टेंस, जहां पर आपका लिफ्ट एंड शिफ्ट काम आता है एज्योर सीक्वल डेटाबेस का। दूसरा आपका जो है इसमें बैकअप और हाई अवेलेबिलिटी मिलती है आपको। अब ये बैकअप हाई अवेलेबिलिटी एक नहीं है, ये अलग-अलग है, तो इसके बीच में पार्टीशन लगा दिया मैंने। इसमें बैकअप भी मिलता है आपको, बैकअप का फीचर, और हाई अवेलेबिलिटी भी मिलती है। तीसरा, इसमें आपको जो है नेटिव वर्चुअल नेटवर्क इंप्लीमेंटेशन मिलता है। ओके, अब ये नेटिव वर्चुअल नेटवर्क इंप्लीमेंटेशन क्या है? इसका मतलब यह है कि जब भी आप Azure SQL manage instance use करते हो तभी आपका जो है एक वर्चुअल नेटवर्क आपको डिप्लॉय करना होता है। आपने अभी तक देखा सीक्वल डेटाबेस में हमने कोई वर्चुअल नेटवर्क डिप्लॉय नहीं किया, हमने सिंपल से एक सर्वर बनाया, डेटाबेस बनाया, दैट्स इट, और उसको कनेक्ट किया, राइट। लेकिन एज्योर सीक्वल मैनेज इंस्टेंस में आपको सीक्वल मैनेज इंस्टेंस क्रिएशन के टाइम पे वर्चुअल नेटवर्क पूछता है कि वर्चुअल नेटवर्क बनाओ, अगर एग्जिस्टिंग है तो उसको यूज़ करो, नहीं तो नया बनाओ, और इस सीक्वल मैनेज इंस्टेंस को उस वर्चुअल नेटवर्क पे होस्ट करो या फिर डिप्लॉय करो। तो कहने का मतलब यह है कि एज्योर सीक्वल मैनेज इंस्टेंस जो है आपका सिक्योरिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से आइसोलेटेड रहता है बाकी किसी दूसरे नेटवर्क से। इसीलिए कस्टमर्स का जो है ये सीक्वल मैनेज इंस्टेंस भी प्रेफर करते हैं because क्योंकि ये जो सीक्वल मैनेज इंस्टेंस है ये आपका सिक्योरिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से एक वर्चुअल नेटवर्क में एक वर्चुअल नेटवर्क में आपका इस सीक्वल सर्वर को आप डिप्लॉय करते हो, जबकि सीक्वल डेटाबेस जो है, ये सीक्वल डेटाबेस जो पैस का कंपोनेंट है ये आपका एक पब्लिक सर्विस है, आप इसको ओवर द इंटरनेट यूज़ कर सकते हो, लेकिन ये एक वर्चुअल नेटवर्क का पार्ट है। इसीलिए अगर आपको इस सीक्वल मैनेज इंस्टेंस जो कि आप आपने एक वर्चुअल नेटवर्क में होस्ट किया हुआ, ये डिप्लॉय किया हुआ है, आपको उसको कनेक्ट करने के लिए उसी नेटवर्क में किसी दूसरे वर्चुअल मशीन से आपको एक्सेस करना होगा। तो फ्रेंड्स आई होप कि आपको सीक्वल मैनेज इंस्टेंस में और सीक्वल डेटाबेस में आपको डिफरेंस समझ में आ गया होगा। क्या उसमें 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 कुछ फीचर्स का लिमिटेशंस है सीक्वल डेटाबेस में, और इसमें वो सारे के सारे फीचर्स आपको मिलते हैं जो कि आपके ऑन प्रेमिसेस डेटाबेस सर्वर में आपको मिलते हैं। और सिक्योरिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से ये एक वर्चुअल नेटवर्क में इंप्लीमेंट होता है, एक वर्चुअल नेटवर्क में डिप्लॉय होता है, जिसकी वजह से ये बाकी नेटवर्क से आइसोलेट रहता है, जबकि सीक्वल डेटाबेस जो है आपका एक तरह से पब्लिक सर्विस है, पब्लिक एंड पॉइंट कह सकते हो आप। ओके, तो फ्रेंड्स ये था एज्योर सीक्वल मैनेज इंस्टेंस के बारे में। आई होप कि आपको वीडियो समझ में आ गया होगा। मैंने आप कोशिश करी है पूरी तरीके से आपको समझाने की। वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक करो, शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करना। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अब अगले वीडियो में इसके लैब के साथ। So friends, thanks for watching this video.